देखिए, बात ऐसा है कि लालू प्रसाद यादव की अभी मजबूरी और जरूरी दोनों हिना साहब है। आप लोकसभा चुनाव में ही देख लीजिए, एम M-Y समीकरण का धज्जिया उड़ा और उसके बाद कितना सीटें ला पाई, चार, मुश्किल से चार सीटें लेके आई है आरजेडी। मुसलमान लोग ये आरोप लगा रहे थे कि भाई वोट तो हमसे ले रहे हैं लेकिन हमारे लिए कुछ काम नहीं कर रहे हैं। और एक नेता थी जो ये माना जा रहा था कि मोहम्मद शहाबुद्दीन के बाद शहाबुद्दीन की कुर्सी संभाल सकती हैं, वो है हिना साहब। मुसलमान जो है वो उनको नेता भी मानने लगे और तब क्या हुआ, तब आप कहने लगे कि भाई हम आपको टिकट नहीं देंगे क्योंकि आप तीन बार चुनाव हारी हैं। अरे जो मोहम्मद शहाबुद्दीन ने आपके लिए किया है वो आप कैसे भूल सकते हैं? आपको तो याद होना चाहिए कि किस तरीके से जब आप बहुत ज्यादा मुश्किल में पड़ जाते थे तब वही एक बंदा होता था जब आपकी सरकार को अपने कंधों पे उठा लेता था, संभाल लेता था। और उसके बाद अभी आप कह रहे हैं कि आपसे सीट नहीं निकल रहा। तो विधानसभा चुनाव है, अब तो सीधे सीधे सिवान में छह जो विधानसभा की सीटें हैं वो प्रभावित हो गई हैं। छपरा देख लीजिए, गोपालगंज देख लीजिए, यही बारह चौदह सीटें अगर गड़बड़ा गई हिना साहब की वजह से तो फिर कहाँ के रहेंगे Tejashwi यादव? जरूरी नहीं, अब मजबूरी भी है। अगर हिना साहब नहीं आई तो M-Y समीकरण का टूटना तय है। उधर ही प्रशांत किशोर पूरा दावा कर रहे हैं कि हम पचहत्तर गो सीट बांट देंगे। अब बताइए, जब पचहत्तर गो सीट देंगे आपको प्रशांत किशोर तो मुसलमान किसके पक्ष में जाएगा? प्रशांत किशोर के पक्ष में। देख लीजिए पूर्णिया में काहे हार गए आप? सिर्फ पप्पू यादव अजय थे। पप्पू यादव पूर्णिया में चुनाव लड़ रहे थे और उनको फिक्र सीवान का हो रहा था। क्या सीवान में पप्पू यादव का कोई इंपैक्ट पड़ सकता है? नहीं पड़ सकता। लेकिन 40% आबादी जो है वहां पे मुसलमानों की है और ये बात बहुत अच्छे से जानते थे पप्पू यादव कि अगर मुसलमानों को अपने फेवर में करना है तो उनके दिल की बात करनी होगी। और उनके दिल में कौन है? हिना साहब है। वो आज भी मुसलमान के जो मुसलमान जो वोटर हैं वो हिना साहब को अपना लीडर मानते हैं। वो कहते हैं कि मोहम्मद शहाबुद्दीन नहीं रहे तो क्या, हिना मैडम आज उनकी लीडर है। और इस वजह से वो पूर्णिया में पूर्णिया में एक तरीके का माहौल बनाया पप्पू यादव ने और तब जाके उन्होंने चुनाव जीता। तो एक तरीके से क्या आप उनका कुछ काम नहीं करते, उनका वोट ले लेते हैं, M-Y समीकरण बनाते तो हैं लेकिन सिर्फ वोट के लिए बनाते हैं। आप उनका कोई विकास का काम नहीं करते, उनके मुद्दे के बारे में नहीं सोचते, उनके मुद्दे के खिलाफ आवाज नहीं उठाते, कोई नेता को आप सपोर्ट नहीं करते और साथ ही साथ आप हिना साहब को, हिना मैडम को आप साइडलाइन कर रहे हैं जी। तो चलिए इस बार हम आपको साइडलाइन कर देते हैं।
लोकसभा चुनाव के दौरान एक लोकसभा सीट जिसकी खूब चर्चा हो रही थी था सिवान। सिवान इसलिए हॉट सीट बना हुआ था क्योंकि वहां से शहाबुद्दीन की पत्नी हिना साहब जो है वो निर्दलीय चुनावी मैदान में खड़ी थी और राष्ट्रीय जनता दल के विरोध में खड़ी थी। अब तक राष्ट्रीय जनता दल का प्रत्याशी जब भी वहां पे चुनावी मैदान में उतरता था तो शहाबुद्दीन उसको सपोर्ट करते थे या फिर शहाबुद्दीन के परिवार से ही कोई कैंडिडेट होता था। लेकिन इस बार हिना साहब निर्दलीय थी और राजद के प्रत्याशी के विरुद्ध उतरी थी और इस कारण से इस बात को लेकर के खूब चर्चा चल रही थी कि हिना साहब अब वापस कभी राजद में नहीं जाएंगी। लेकिन पिछले कुछ दिनों से ये खबरें लगातार चल रही हैं कि राष्ट्रीय जनता दल के मुखिया लालू प्रसाद यादव, तेजस्वी यादव के साथ जो है हिना साहब से मुलाकात कर रहे हैं और मुलाकात करके सब कुछ ठीक करने का प्रयास किया जा रहा है। आज इन्हीं बातों पर चर्चा करेंगे कि हिना साहब की नाराजगी जो है क्या वो लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव दूर कर पाएंगे, इन सब मुद्दों पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आप हमारा परिचय जान लीजिए। नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप Janta Junction देखना शुरू कर चुके हैं और हमारे साथ मौजूद है रजत जी। सबसे पहले तो रजत जी स्वागत है आपका।
Thank you, thank you Ved.
सबसे पहला सवाल ये कि लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव फिर से हिना साहब को साधने में लगे हुए हैं, तो क्या ऐसी मजबूरी है लालू प्रसाद यादव की कि वापस से हिना साहब को अपने खेमे में लाने का प्रयास कर रहे हैं?
देखिए, बात ऐसा है कि लालू प्रसाद यादव की अभी मजबूरी और जरूरी दोनों हिना साहब है। MY समीकरण टूट गया, MY समीकरण में कुछ बचा नहीं था और इस बात को लालू यादव बहुत अच्छे तरीके से समझ गए थे। मतलब आप लोकसभा चुनाव में ही देख लीजिए, एम, MY समीकरण का धज्जिया उड़ा और उसके बाद कितना सीटें ला पाई, चार, मुश्किल से चार सीटें लेके आई है आरजेडी। और इसका मुख्य कारण यही रहा कि MY समीकरण का टूट जाना। MY समीकरण टूटने के बहुत सारे कारण हैं। मुसलमान लोग ये आरोप लगा रहे थे कि भाई वोट तो हमसे ले रहे हैं लेकिन हमारे लिए कुछ काम नहीं कर रहे हैं। और एक नेता थी जो ये माना जा रहा था कि मोहम्मद शहाबुद्दीन के बाद शहाबुद्दीन की कुर्सी संभाल सकती हैं, वो है हिना साहब। मुसलमान जो है वो उनको नेता भी मानने लगे। और तब क्या हुआ, तब आप कहने लगे कि भाई हम आपको टिकट नहीं देंगे क्योंकि आप तीन बार चुनाव हारी हैं। अरे जो मोहम्मद शहाबुद्दीन ने आपके लिए किया है वो आप कैसे भूल सकते हैं? आपको तो याद होना चाहिए कि किस तरीके से जब आप बहुत ज्यादा मुश्किल में पड़ जाते थे तब वही एक बंदा होता था जब आपकी सरकार को अपने कंधों पे उठा लेता था, संभाल लेता था। और उसके बाद अभी आप कह रहे हैं कि आपसे सीट नहीं निकल रहा। और इसी का कारण रहा कि सिवान में तो आप हारे ही, सिवान के बाद आप सीमांचल क्षेत्रों में कई जगह हारे, हिना साहब ही वजह रही। और उसके बाद आप छपरा में आपकी बेटी चुनाव हार जाती है रोहिणी आचार्य जाके कुछ हजार के वोटों से। क्या रीजन था? मुसलमान वहां पे खींचे हुए थे, नाराज थे और हिना साहब के साथ थे। उन्हें लगा कि भाई साहब जब आप हिना साहब को टिकट नहीं दीजिएगा तो हम आपको वोट काहे को दें। और इसी वजह से MY समीकरण का बेड़ा गर्क हो गया, टूट गया। और तब लालू यादव को समझ में आया कि हिना साहब को टिकट ना देना उनके लिए कितना ज्यादा मुश्किल खड़ा कर सकता है। और अब तो विधानसभा चुनाव है, अब तो सीधे सीधे सिवान में छह जो विधानसभा की सीटें हैं वो प्रभावित हो गई हैं। छपरा देख लीजिए, गोपालगंज देख लीजिए, यही बारह चौदह सीटें अगर गड़बड़ा गई हिना साहब की वजह से तो फिर कहां के रहेंगे तेजस्वी यादव? पिछली बार सात आठ सीटों की वजह से उनका खेल समाप्त हो गया था, ये तो चौदह पंद्रह सीट है ना भाई। तो अब तो चाहबे करेंगे कि किसी भी तरीके से हिना साहब उनके पक्ष में आ जाएं। हिना साहब उनकी सिर्फ जरूरी नहीं, अब मजबूरी भी है। अगर हिना साहब नहीं आई तो MY समीकरण का टूटना तय है। उधर ही प्रशांत किशोर पूरा दावा कर रहे हैं कि हम पचहत्तर गो सीट बांट देंगे। अब बताइए, जब पचहत्तर गो सीट देंगे आपको प्रशांत किशोर तो मुसलमान किसके पक्ष में जाएगा? प्रशांत किशोर के पक्ष में। आप हिना साहब को पहले से ही नजरअंदाज कर रहे हैं, तो आपको हिना साहब को अपने पक्ष में लाना आपकी मजबूरी है, आपकी जरूरत है हिना साहब। अगर आप ऐसा नहीं कीजिएगा तो इस बिहार विधानसभा चुनाव में भी आपको ठन ठन गोपाल मिलने वाला है, जैसा इस बार लोकसभा के चुनाव में हुआ है।
चलिए अगला क्वेश्चन ये कि क्या लगता है आपको कि लोकसभा चुनाव में हिना साहब को टिकट न देना, हिना साहब का निर्दलीय चुनावी मैदान में उतरना, दूसरे नंबर पर रहना, राजद के प्रत्याशी के तीसरे नंबर पर रहना, इन सब चीजों के बाद भी हिना साहब की नाराजगी दूर हो जाएगी और वापस से राजद ज्वाइन कर लेंगी?
देखिए, मन में कसक तो रहेगा भाई। जब कोई लेडी ये कह के कहे कि साहब के मरने के बाद इस पार्टी वालों ने हमें पूछा नहीं है, तो मन में कसक तो रहना लाजमी है वेद जी। अगर बताइए जो साहब उनके लिए क्या कुछ नहीं कहा करते थे, लालू यादव कहते थे कि साहब हैं, आज भी हिना साहब को वहां पे जो बात है वहां पे कहा जाता है कि मैडम है, वो साहब है, इस तरीके का माहौल था। और जब तक शहाबुद्दीन थे तब तक आप तो खूब सपोर्ट कर रहे थे कि भाई शहाबुद्दीन जैसा कोई नेता ही नहीं आरजेडी में, आरजेडी को उठा के रखा है, खूब लालू यादव बोला बोला करते थे ना, तीन बार चुनाव हार गई। तो ये तो वही बात हुआ कि भाई मीठा मीठा गप गप कड़वा कड़वा थू थू, मतलब दो बार आप चुनाव हार गई, तीन बार तो आपको साइडलाइन कर दिया गया, और जब तक साहब थे तो साहब जिंदाबाद जिंदाबाद आप कर रहे थे, तो उसका कसक तो रहेगा वेद जी। लेकिन अब चूंकि देखिए कार्यकर्ता हैं, हिना साहब के भी अपने कार्यकर्ता हैं, उधर ओसामा साहब हैं, तो उनकी भी राजनीतिक तौर पे उनको सेट करना हिना साहब का ही कर्तव्य बनता है, क्योंकि शहाबुद्दीन तो अब है नहीं, तो हिना साहब ही ये काम कर सकती हैं। इस वजह से हिना साहब के मन में कसक तो जरूर होगा कि उस वक्त पे नहीं पूछा गया जब साहब नहीं थे, और जब मोहम्मद शहाबुद्दीन की मृत्यु हो जाती है, इंतकाल हो जाता है, उस वक्त मतलब कोई मिलने तक नहीं आया, कोई पूछने तक नहीं आया। और इस बात का गम आप समझिए, किसी औरत का पति मरता है और जो उस पार्टी के लिए सब कुछ अपना जान तक निछावर कर देता है, जेल से निकलने के बाद ये तक कह देता है कि हम नीतीश कुमार को मुख्यमंत्री नहीं मानते, वो तो परिस्थितियों के सीएम है। इतना बड़ा बयान, मतलब पार्टी के लिए उनका ये देखिए कि वो किस तरीके से समर्पित थे, और जब उनका इंतकाल होता है तो आप एक कॉल तक नहीं करते हिना साहब को। ये कसक थोड़े मिटेगा बेज जी, ये तो रहेगा, ये तो टाइम टाइम पे रहेगा और ये देखने को भी मिलेगा। लेकिन हाँ, ये हो सकता है कि 10 से 15 दिन के अंदर जो है वो पार्टी ज्वाइन कर ले हिना साहब। वजह यह है कि कार्यकर्ताओं को भी खुश करना है, इनके अपने बेटे ओसामा साहब का जो राजनीतिक करियर है उसे भी स्टार्ट दिलानी है, इस वजह से वो पार्टी में चली जाएंगी। लेकिन एक जो मलाल है वो नहीं मिटने वाला।
क्या लगता है कि राष्ट्रीय जनता दल हिना साहब के अलग हो जाने के बाद से कमजोर हो रही है? इसके पीछे का कारण क्या है, अगर है, अगर ऐसा है तो?
बिल्कुल हो रही है। आप देखिए ना, लोकसभा चुनाव इसका सबसे बेहतरीन उदाहरण है। मैंने दो तीन लोकसभा सीटों का नाम भी लिया, आप देख लीजिए, देख लीजिए पूर्णिया में काहे हार गए आप? सर पप्पू यादव अजय थे, पप्पू यादव पूर्णिया में चुनाव लड़ रहे थे और उनको फिक्र सीवान का हो रहा था। क्या सीवान में पप्पू यादव का कोई इंपैक्ट पड़ सकता है? नहीं पड़ सकता। लेकिन 40% आबादी जो है वहां पे मुसलमानों की है, और ये बात बहुत अच्छे से जानते थे पप्पू यादव कि अगर मुसलमानों को अपने फेवर में करना है तो उनके दिल की बात करनी होगी, और उनके दिल में कौन है? हिना साहब है। वो आज भी मुसलमान के जो मुसलमान जो वोटर हैं वो हिना साहब को अपना लीडर मानते हैं। वो कहते हैं कि मोहम्मद शहाबुद्दीन नहीं रहे तो क्या, हिना मैडम आज उनकी लीडर है। और इस वजह से वो पूर्णिया में पूर्णिया में एक तरीके का माहौल बनाया पप्पू यादव ने, और तब जाके उन्होंने चुनाव जीता। तो एक तरीके से पूर्णिया भी आप हारे, उसके बाद आप छपरा में आ जाइए, छपरा का सीट मतलब महज आप कितने कुछ हजार वोटों से हारे हैं, क्या वजह था? तेरह हजार वोट, तेरह हजार वोटों से हारे। वजह यह था कि आपसे मुस्लिम नाराज थे, और मुस्लिम की नाराजगी क्यों थी कि आप उनका कुछ काम नहीं करते, उनका वोट ले लेते हैं, MY समीकरण बनाते तो हैं लेकिन सिर्फ वोट के लिए बनाते हैं, आप उनका कोई विकास का काम नहीं करते, उनके मुद्दे के बारे में नहीं सोचते, उनके मुद्दे के खिलाफ आवाज नहीं उठाते, कोई नेता को आप सपोर्ट नहीं करते, और साथ ही साथ आप हिना साहब को, हिना मैडम को आप साइडलाइन कर रहे हैं जी। तो चलिए इस बार हम आपको साइडलाइन कर देते हैं। साइडलाइन किया और उधर रोहिणी आचार्य प्रिय पुत्री बताई जाती हैं, वो चुनाव हार जाती हैं, तो बिल्कुल इंपैक्ट पड़ा। और ये बात आरजेडी समझ गई, ये बात लालू यादव भी समझ गए, और आज यही वजह है कि तेजस्वी यादव को लेके जा रहे हैं, अकेले नहीं गए लालू यादव हिना साहब से मिलने, तेजस्वी यादव को लेके गए कि भाई आगे की राजनीति तुमको संभालनी है, अभी से मैटर ठीक करके रखो वरना हिना साहब गड़बड़ाई, MY समीकरण गड़बड़ाया और MY समीकरण गड़बड़ाया तो आरजेडी गड़बड़ा गई। तो ये बात बहुत अच्छे से जानते हैं और इंपैक्ट तो पड़ा है।
चलिए, मेरा अंतिम प्रश्न ये कि लोकसभा चुनाव के दौरान खूब खबरें चल रही थी कि हिना साहब के सपोर्ट में सभी वर्ग के लोग हैं, उसमें जनरल कास्ट के लोग, पंडित ब्राह्मण, सबकी बात की जा रही थी कि सब लोग सपोर्ट कर रहे हैं। खूब फोटो वायरल हो रहा था कि भगवा गमछा लेकर के लोग हिना साहब के साथ घूम रहे थे। अब अगर वापस से वो राजद में ज्वाइन करती हैं तो क्या वो उतना ही मजबूत रह पाएंगे जितना वो लोकसभा चुनाव में मजबूत थी?
मुझे लगता है, देखिए हिना साहब के कुछ कोर वोटर हैं, शहाबुद्दीन के कुछ कोर वोटर हैं, वो शहाबुद्दीन चाहे कहीं भी जाएं, आरजेडी में जाएं, बीजेपी में जाएं, कहीं भी जाएं, वो उनके साथ साथ उनके पीछे पीछे जाएंगे। क्या आगरा जाति वहां पे जो कुछ साल पहले होता था वो भूल गया है किस तरीके से जमीन झंडा गाड़ के कब्जिया लिया जाता था। एकमात्र शहाबुद्दीन थे जो उस वक्त उनके भूमि का, उनके जमीनों का सुरक्षा किए हैं। आगरा जाति कैसे भूलेगा जी, इस बात को याद रखेगा। और यही एहसान जो है वो चुका रहा था इस बार भी आगरा जाति साथ आके हिना साहब के, कह रहा था कि हम तो हिना मैडम को वोट देंगे, और दिया। वहां के राजपूत, वहां जो भी अगरा जाति है भूमिहार, वो लोग साथ आए, कुछ हद तक नहीं आए। हर जाति में बिखराव होता है, हर जाति बढ़ती है, और ये देखने को मिला। तो आप देखिए कि हिना साहब चाहे कहीं जाए, ये जो वोटर हैं वो उनके साथ जाएंगे। और दूसरी बात, आपको क्या लगता है हिना साहब वहां जाके ये जो मंदिर जाने का काम था वो भूल जाएंगी? बिल्कुल नहीं भूलने वाली। वो अपने तर्ज और अपने शर्तों पे ही इस बार आरजेडी में जाएंगी। वो जब आरजेडी में इस बार जाएंगी तो उनके कुछ शर्त आरजेडी वालों को मानने पड़ेंगे, कोई और विकल्प नहीं है उनके पास। वो मानेंगे, वो सीट तय करेंगे कि भाई सिवान लोकसभा में किस किस उम्मीदवार को सीट दिया जाए, और ये बात आरजेडी को मानना पड़ेगा। वो बताएंगे कि महाराजगंज की दो सीटें जो सिवान से प्रभावित होती है, इसमें किसको सीट दिया जाए, और ये भी बात लालू यादव को मानना पड़ेगा। हिना साहब जिस तर्ज से चुनाव लड़ी है उसी तर्ज में रहेंगी, उसी एटीट्यूड के साथ रहेंगी, और ये सब बातों को लालू यादव को मानना पड़ेगा, क्योंकि इस वक्त उन्हें तेजस्वी यादव को वहां देखना है जहां पे कभी वो थे। इस वक्त उन्हें अपना MY समीकरण बचाना है, इस वजह से हिना साहब के शर्तों को मानना पड़ेगा, उनके साथ आपको चलना पड़ेगा, कोई और ऑप्शन नहीं है। हिना साहब उतनी ही मजबूत रहेंगी, हो सकता है और ज्यादा मजबूत हो जाए, यादव भी उनके साथ आ जाएं, लेकिन कमजोर तो कतई नहीं होने वाली।
चलिए, आपको क्या लगता है कि हिना साहब लालू प्रसाद यादव के साथ अगर जाती हैं तो इसका क्या प्रभाव पड़ता है? अपनी राय कमेंट करके हम तक भेज दीजिएगा और देखते रहिएगा Janta Junction. कैमरे के पीछे है विशाल। बहुत बहुत धन्यवाद।